मुटतबात की हर बड़ी कबल देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यव चैनल और साथ में भी नोडिफिकेशन मेल को भी प्रेस करें पाकबाडा थाना छेतर में दिल्ली रोड पर जीरो पॉइंट के पास उस वक्त हड़कम मच गया जब अमरोहा की तरफ से मुरादबाद आ रही ओमनी वैन में अचानक आग लग गई वैन चालक और उसमें सवार एक अन्य वक्ती ने किसी तरह कूद कर अपनी जान बचाई रहागीरों ने फोरण ही थाना पोलिस के साथ दमकल विभाग को सूच न दी लेकिन वैन धूदू कर जल गई मौके पर पहुची दमकल की टीम ने बामुश्किल आग पर काबू पाया इस दौरान हाईवे पर अफरत अफरी का मौहौल बना रहा जानकारी के मुताबिक अमरोहा नंबर की ओमनी वैन यूपी बाइस जीरो आट सो एक तालिस अमरोहा की तरफ से मुरदबा शहर की ओर आ रही थी गाड़ी जैसे ही पागबाड़ा थाना छेतरी के हाईवे पर पहुची ओवर ब्रिज के नीचे अचानक उसमें से आग की लप्टे उठने लगी प्रतेक्ष दर्श्यों के मुताबिक गाड़ी में से दो लोग उतर कर भाग खड़े हुए संभफता एक कार चालक होगा वा एक अन्य इंस्पेक्टर पागबाड़ा सतीश शर्मा ने बताया कि गाड़ी में आग लगी है लेकिन कोई हताहत नहीं हुआ है जानकारी की जा रही है कि गाड़ी कौन लेकर कहां से आ रहा था अगर आपको हमारी ये पेशकर्ष पसंद आई हो तो फेस्बुक पेज को लाइक करें हमारी वीडियो को लाइक करें यूट्यूब व्यूवर्स अगर आप हमसे हमेशा जुड़े रहना चाहते हैं और हमें पसंद करते हैं तो वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और बेल आइकन दबाना ना भूले